इस गाउं को तो आप जानते ही होंगे लाहोली तंबाकों की जिब्बी जितना छोटा सा गाउं इस गाउं के लोग गरीबी का मन्यन घिस घिस के सारी उम्मीदें हार चुके थे कि अचानक एक दिन उपर वाले ने उनकी सुली एक लोटरी ने ऐसा कमाल कर दिया कि पूरे गाउं में धमाल मचा दिया सारे गाउं को ऐसा माला माल कर दिया कि इस तंबाकों की डिब्बी से खुशियों की महक आज भी आ रही है लेकिन इस गाउं से सोलादाओ दूर बरसों बाद लोटरी ने एक और कमाल किया उस गाउं का नाम है बिजनोर यहां रहते थे दो गहरे दोस्त एक डेविट दूसरा पीटर दोनों हर चीज बाट के जीते थे सिवा एक मेरी पीटर का प्यार दोनों थे तो किसान पर धनवान बनने के लिए रोज लोटरी खरीदते थे आधा अधा पैसा डाल कर और एक दिन लोटरी लगी कि पीटर की नियत बदली पीटर ने किया डेविट से धोका तो उपर वाले ने दिया पीटर को जटका पीटर ने कर दिया अपनी ही नोकरानी को प्रिगनेंट तो मेरी ने गुस्से में कर लिया डेविट को पर्मनेंट जिसने जैसा बोया उसने वैसा पाया अब देखिए के उपर वाले ने इस कहानी में आगे क्या खेल रचाया जौनी जौनी पानी से गीले गीले उठोगे या सूखे सूखे उठना है तुमें आपकी तबियत ठीक नहीं है आज घंटी देर से बजाओगे तो क्या फरक पड़ेगा मरिया वो चर्थ की घंटी है जो पूरे गाओं के लिए इश्वर का आदेश है कोई साइकल की घंटी नहीं है सौयम बजाओ सौयम सुनो उठो जॉनी भाईया उठो भाईया देखो सूरज सर पर चड़ाया है सूरज इसके सर पर भी गिर जाएगा तो भी नहीं उठेगा शेर समझ कर पैदा किया था निकला बकरी बकरी कोन बोला रहे लो पुरा गाओं इसे बकरी कहता है बाप ने कह दिया तो मिर्ची लग 25 साल का सांड हो गया बड़ी बेहन घर पर कुमारी बैठी है बाप इस उमर में काम कर रहा है लेकिन यह गोड़े बेचकर सोया हुआ है चलो मैं चलता हूं एक बड़ी टॉर्च खरीद लो ना इस धुन में यह छोटी टॉर्च लेकर जाओगे तो लोग सोचेंगे कि मुम हुआ हुआ है जितनी शरद्धा और भक्ति के साथ तुम चर्ज की बैल बजाते हो उसका आदा ध्यान भी अपनी तबियत पर दोगे तो अच्छी तरह बैल बजा पाओगे लाओ यह चावी मुझे दो कुछ दिनों की छुटी लो और घर पे आराम करो और अपने बेटे जॉनी को बोलो क मेरी बात कहां से जाने देगा अरे सब बातें भूल जाओ रात गई बात गई रात गई नहीं फादर गहरा आ गई है यह तो हमारे येशु की कृप़ा है कि वो नदी के किनारे हमें सस्ती जमीन मिल गई सर पर छट पड़ गई नहीं तो पता नहीं कहां भटकते पिरते जहां तक मैं जानता हूँ जौनी ने कभी किसी का बुरा नहीं था वो बेचार जो कुछ भी करता दूसरों की भलाई का सोच के करता है आप उसे नहीं जानते पादर उसकी तरफदारी मत कीजिए उसने आपको भी अपने रंग में रंग लिया है मेरी कोई कंती दए 콩व किम्रें को आतर्स रास्ता खतम खेल भी कहतम हम था nor अपे रोख कहलें नहीं तेरी हटेँबसी फोलमे यह कियो मत कीयो थे नात-ग्रदों की तरह महनất करके हम ने जो पैसा वो तू खा गया है पैसे मैंने नहीं खाए देखो तुम लोग इतनी चोटी उमर में मेहनत मजदूरी करते हो मुझे लगा मैं तुम्हारी थोड़ी सी मदद कर दू लोटरी खरीद आके मैं तुम्हारी करोड़ बती बनाना चाहता था ताकि तुम लोग पढ़ो लिखो बड़े आदमी बनो अधिना अज तुझे मार मार के पैसे वसूल करेंगे एक मरे वागो यहां से अज जोड़ी तुम बॉश्त था नियस्ते बात करूंगी करते हो जौनी बड़े तो बड़े बच्चे भी तुम्हें पीतने लगे इसलिए पुरा गाह तुम्हें दर्पोग बकरी कहता है यह चुपकर मैं डर्पोग नहीं हुआ याद है गांदी जी ने क्या कहा था कि कोई अगर एक गाल पर थपड मारे तो दूसरा गाल भी आगे क यह उन्हों ने वह कहा और वो बन गया महात्मा मैंने किया तुम्हें बकरी यह क्या बात हुए यह लेकिन अन्याय सहन करना भी तो पाफ है ना जौनी थोड़ी तो हिम्मत दिखा थोड़ी तो मर्द बनो कहना मारिया हिम्मत अगर ऐसे बाजार में मिलती ना तो मैं होलसल म मैं मजाक नहीं कर रही है मैं भी मजाक नहीं कर रहा तुमने बाबा भादूर का नाम सुना है हिम्मत पूर वाले कौन अरे एक बार जिसने बाबा भादूर का धागा बांदा वो फिर कभी न भागा चलो मैं तुम उनके पास ने चलती है तू पागल है अगर तेरे भाईय नहीं जाओंगा तो नहीं जाओंगा ये देख आज का मेरा मार खाने का कोटा पूरा हो गया साथ साल पहले हमारे इस चर्च में से 22 करेट सोने का क्रॉस चोरी हो गया और सारी जिम्मेदारी पुलिस पे डालके तुम सब गाउवाले चदर उरके सोते रहे और सब को सोता तो मैंने कहा कि चर्च का जमीन मैं खरेद लेता हूँ पैसे भी मिल जाएंगे गोल्ड क्रॉस भी बेंट वह फादर क्या ढूंब रहे हों दो गोल्ड क्रॉस अंदर रखा हुआ है पे अटेंचन प्लीज भाई कोई गाना नहीं सुना रहा हूँ यहां पे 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 अब जानी थी जब तो बड़े आदमी बात करते हो ताब मोटो को बीच में नहीं बोलना चाहिए बढ़िया तो फादर ने नया क्रॉस बनवाने के लिए बड़ा बड़ा सुपर लेटिव आइडिया निकाला सारे गाव वालों से थोड़े-थोड़े पैसे इकठे कर गंटा प्रसाद का बेटा बक्री जौनी ने फादर से भी बड़ा बैजा बाज आईडिया निकाला फादर से कि फादर फादर इस सारे पीस्तितफंद में लगा देते एक दो जाएंगे दो के चार चार के आठ पादर उचल उचल के नाचने लगे आप सब लोगों के पैस फादर ने चीट फंड में लगा दिये फिर चीट फंड का है पैसे खला खेल खटम फादर को पड़ी खेल लगता है पढ़ने वाली मेंदा जीजा बड़ा कमिना यह सुना भाई आप लोगों ने फादर ने हाथ उपर उठा लिए देखो भी हम कुछ नहीं जानते आप हमारे पैसे देंगे या तो यह सब के पैसे होएं इसको पबता अब जो आदमी नाते पिशाप करेगा उसको कर्षे पकड़ों गया अरे पैसे अंदर किये होते हैं तो नदिया किनारे बेचारे जूपड़ा बांद के नहीं रहते हैं अपनी जाती दुष्वनी का खुनस निकालने के लिए चर्च का इस्तेमाल मत करो वाइश पीटर डेविड और जॉनी अच्छे लोग आपको इसको सपोर्ट करने तो करो हम लोग इसके बेटे जॉनी को नहीं छोड़ने वाले अमरी बेहन के पीछे दूंगल है तो के गुंता है अपनी बकरी को बांद के रख नहीं तो उसकी दंपर्यानी बना के पूरे गाउं को खिला जूँगा अरे देखो देखो भाई म मैं सिरब यह कहना चाहता हूं कि जब से गोल्डन क्रॉस चोरी हुआ है कब से मानों इस गाउं पर बतकिसमति के बादर्च आ गये हैं इसलिए मैं हाथ जोड़कर आप सबसे प्राफना करता हूं कि पुरानी दुश्मनी पर मिट्टी डालो और सब लोग मिलकर गाउं की भ मां तू सामार ले मैं अभी आता हूं वाह बस क्रास बनाया है आदमी को मरने का मज़ा आ जाए अरे पिंटो क्या हुआ हवर पड़ी क्या पांच साल में ऐसा टीका आने वाला है कि किसी को दिल का दोरा पड़े गाई नहीं अरे सत्या नाश्या या दवाई की कंपनियों का कि टोपड कर देंगे मेरा धंदा कितनी मैनत से बनाता हूं एक एक ताबूत आ गया भाई मेरी रोजी रोटी मेरे अन्नत दाता मेरे भगवान अरे भाई एक ठंडा पानी का बॉटल देना लेकाल दो सिर्फिया नहीं नहीं मेरे खाते में लिख देना है लेकिन क्यों आप इतने मरीज़ों को खुण चड़ा सकते हैं तो मैं कि आपके बाटी पानी निचड़ा सकता मेरे मतलब है पिरा नहीं सकता ओ अच्छा अच्छा समझ गया समझ गया लगता है मैंने आपके किसी रिष्टेजा की जान बचाई है यह क्या बूल गया डॉक्टर साब मेरा तो अच्छा जाए और वो आपके इस गाव में आने के बाद ही चला है तरक्की हुई है तरक्की हुई है यह जो साब यानि आपके कोई दवाई के दुकान है कहां है वो दुकान मैं कॉफिन बनाता हूँ आदमी गुजर जाए उसके डी एक तम कमफोटेबल ताबूद बनाता हुँ ताबूद की दुकान है छोटी सी आप ही की वज़े से मेरा धंदा चला है डॉक्टर साब वाट ब्लड़ी नॉंसेंस अर यू टॉक्टर साब पिछले लोटीन अपते से अपने एक भी ओपरेशन नहीं किया देखिए मेरे छोटे-छोटे बच्चे हैं हफते में दो जाल रही है कि जब भी तुसे किराया मांगती हुँ तेरी कड्की आ जाती है अब तेरा यनाटक नहीं चलेगा किराय दे कड्की मेरी भी चल रही है अरे तुने आपनी कड्की को खुदी नहोता दिय है उस डेवीट के घले की घंटीना बनकर पीटर के जले का हार बनती किराया और चावी दोनों मेरे पास आजाने चाहिए नहीं तो तेरी गाल और मेरा हाथ मारिया डारलिंग तेरी जवानी ढल गई रहे। झाहिमें तेरे हाथ मेरे गाल को छुते तो सब कुछ थेरे नाम कर दिता। इस उबार में तो मुश्किल है। मा चोड़ मुझे मा अरे चोड़ मुझे मा अरे चोड़ा ओनए मा नहीं मा अरे पासके चाड़ मुझे, चूट, मा चलो घर चलते, चलो ना मा, अरे मा क्या कर रहे थी तू, तू तो मोल के निकल जाएगी, लेकिन उसके बाद तो मुझे ही पकड़ेगा न, मुझे इसी रास्ते सरो जाना जाना है, रास्ते पे लिटा लिटा के मारेगा मुझे, तू बक्री की तर अरे यही तो समस्या है न, मा, मैं जिस तरीके से सोचता हूँ न, उसे कोई नहीं सोचता है, मैं भी कहां पक्ठर पे सर फोल रही हूँ, बस अफसोस एक ही बात का है, आज अगर तेरा भाई सैम जुन्दा होता, तो उस गोपाल की क्या हिमत होती, कि वो मेरा हाथ पकड़त मा, मा, जो है उसकी कोई इज़त ही नहीं, जो नहीं है उसकी सपने देखती रहती है, वो भी मेरी तरह ही होता अगर इदर होता, ए बकरी, तुझे चर्च के पादरी ढून रहे हैं, क्या कर मिल ले ना उनसे, मा, तु घरजा में आता, ठीक है बाई साब, ये सिट महिलाओं के लिए, क्राम किसके लिए है, है, क्या, अब बैठी हैं, पदा नहीं कहां कहां से आ जाते हैं, क्या बात है, अरे कब से तेरी लेला बुला रही है, बैठा क्यों नहीं बाजू में, ये, मैं बेवकूप नहीं हूँ, मैं अभी संजान कहां नहीं फैला देते, मेरा और इसका कोई चक्कर चल रहा है, है, साथ करता है, ये, ये, या पे कुद दिखा है क्या, क्या, क्या मैं मुर्थ हूँ, अरे पूरे गाहों का मालूम है, तुम दोनों की लउच सोरी के बारे में, बात चलता है, ये, चल चले, ऐसा कुछ भी के नहीं की ये क्या है, वो क्या पूछता रहे, तुकंड़क्तर रहे, इंस्पेक्टर नहीं, अब ये, तुम दोनों ने एक ही जेगा की टिकेट कटवाई है न, इसलिए पूछ रहा हूँ, अंजार बनता है, बात करता है, अरे कई भी जाओ, मुझे क्या है, जहन्नु में जाओ जहन्नु में, हाँ, मुझे उल्टी जैसा लग रहा है, बस में खड़े खड़े हमेशा मुझे उल्टी हो जाती है, प्लिज मुझे खड़े खड़े सीटे देना, नहीं तुम ये कर दूंगा, खड़े खड़े नहीं लड़की वाली है, तुझे मैंने पहले ही का चा चाउन जाना है, प्रोटे खड़े खड़े है ढाला है, आप धेक लग रहा है, थेंक यू हां बापी-जी? बाबीजी, तू बस से उतर देको दिखाती हो, मेरो मुश्किल में तो गदे को भी बाब बनाना पड़ता है, तू थोड़ी देर के लिए इस बकरी को देवर बना ले ना, किसी को शक्नी होना चाहिए अभी तो इतना डर के बैठ रही हो, लेकिन जब बाबा का धागा बान के तुम लोटोगे ना, तब तो बड़ी हमद से मेरे पास ही बैठोगे, मुची तो पूरा भरुसा है, अब कृपया चलती बस में लड़को को ना छेड़े छेड़े नहीं, चलती बस में लड़को को ना छोड़े, अरे, बात उल्टी है या, सिधी सब को पता है, मा, मा, अरे क्या हुआ, क्यों गला फाड़ रहा है, मारिया का है, कहा होगी, कॉलेज में होगी, वो कॉलेज नहीं पहुची, इसलिए तो पूच रहा हूँ, तो फि धरिया हो, धरिया हो, धरिया हो झाल झाल जाएगी बहार आंदोलन शुरू है अरे मरवा दिया है बाबा ने मैंने बोला तरह मुझे किसी बाबा अबा के पास नहीं जाना है अगर टाइम पे तुझ घर पे नहीं पहुंचे नहीं तेरे भाई तुझे ढूणना शुरू कर देंगे अरे कुछ नहीं होगा हिम्मत रखो हिम्मत क्या का था तुने ये धागा बाने सिर्फ हिम्मत आ जाएगी न हाथ का अपरा है मेरा मेरे पापरे अब क्या करेंगे है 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 तुने बक्री को देखा है बहुत बार देखा है वे उजादा बोलेगा ना तो यहीं काड़ दूंगा जॉनी का दोस्त है ना सच बता कहा है वो जॉनी उसको तो मैंने सुबह से नहीं देखा तो बहे मारना में तो एक बात बूलता हो चल बग हुआ में खबर है कि बक्री और तुम्हारी बहन भाग गए सले क्या बोला तुने अब होई मेरी बहन के बारे में ऐसी जूटी खब सब्सक्राव से बस में सवार एक लड़की जखमी हो गई अरे देखो भाई लोगो अपना बक्री टीवी प्याराए उसकी यहालत देखकर उसके साथ का यूवक बेहोश हो गया है यूवक का नाम बक्री बताया जा रहा है जलो अरे अरे भाईयों भाईयों अब तो दुनि प्रणित के सामने सच्चाई का भूत काभूत से बार आ गया अब चिपा के फाइदा क्या अस्पताल जाओ जाओ जॉनि और मारिय का पाऊ एक दूसर के हाथ में देदो कि अधिया अधिदा जी अधिन समाल किया अधिकरी ए बखरी करें रुको मुझे वापस ले जाओ पता नहीं मुझे ऐसे क्यों लग रहा है कि यह लोग हमारी तरफ ही आ रहे है लगता नहीं सच मुछ इधर ही आ रहे है कि अधिया अधिया तो मेरे तो पाऊ हिलना ही बंद हो गए क्या करों कि यह रपे चाट अब आशाले तेरे में इतनी हमत आगी जाए कभी देए वस्ताइब आट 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 जाए आरे कले लिए रहए है क्र營ी सवेेँ इसंतर अंतरोगे निए। यो दोशिका में, हुआ हुआ यृआ है पुट हुआ है। एक सेब फोージघा राँ बनए मत्यदी रीम शची शर्णा की अ किल्यृम पाइस, पली जो तो आजदा हो gue एक डूंग है, जो जए, जो लू खाएस, जो पाया, सपी जास पकना है ये! ए, झाल, पियोग सिह एवा मुवा जाल। ऑब ह१। ऑबली सुछ था को पाल। वर्णननननननननननन। तरीजि पर चाहेंगे यार पापादेरी परचाहिए भी मेरे बहेंपे बड़ी ना तुझ्ञार देरी परिवार को सिंदा जा लाडा लुगा सुझार है इस अड़ा हुआ पादक्टिको पापा, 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 अब क्यों आए बीच में उन्हें रोकने, वो लोग कुछ जर मुझे मारते हैं और फिर थक के चले जाते हैं ना पापा रोबर्ट लोबो, क्या बोला डॉक्टर ने? जी, डॉक्टर ने काया है, दो ही दिन बचे हैं, परिवार बानुक को बताना है तो बता दीजीए अच्छा, ट्वेंटीटीटू, सिक्स्टीटू, क्या मारा है, चोटना नी उनको, बिल्कुल केस ठोख देना हूं पे, हाँ, मेरे बच्चे दोख देना है, हाँ, मेरे बच् मेरे बदन को तो आदत हो गई है, उनका मार सहने की, लेकिन मेरे बुड़े बाप को मारने की क्या जरूरती है, लो आगया मुर्दाड उनने, गिधर का बच्चा, अफसो से पीटा के तुमारे बच्चे अभी तक जिन्दा हैं, जिनों ने ऐसा काला घटिया काम किया, भई संभी होती है, आगे, माफ़ी माँगी से, हराम जाते, जी बोलिये, हम सिर्फ इतना बोलने आएं के, भई बोलना जो मैने बोला है, बोल, मैं बोलता हूँ ना, अबे ओ, आज के बाद ना तु मारिया से मिलेगा, ना उसके आस-पास दिखेगा, और वो हर संडे चर्च आत सुबे से दूफे तक मारिया कॉलेज में जाती है, तो दूफेर तक तू घर से बाहर नहीं निकले गा, अगर हां, दूफेर से 4 बजह तक वो कम्पेटर क्लास जाती है, तो 6 बजत तक तेरे को बाहर नहीं निकला है, समझा! पिशाब लगी तो बाहर जा सकते हैं ना? कि वो भी घर के अंदर ही कर लें? ठीके ठीके, मैं चार बज़े के बाद ही घर से बाहर निकलूँगा तो अब तु चार बचे के बाद ही रहेगा तो फिर म्यूजिक चिटने कॉन तेरा बाब जाएगा? अरे हाँ, चार से छे वो म्यूजिक लाज जाएगी, तो अब तु छे बहे तक गर पी रहेगा मतलब तु घर से बार निकले गाई में क्योंकि सुबा से शाम ये लोग तुझे निकले नहीं देंगे और शे बजे के बाद अंदेरा, इसलिए तू निकलेगा नहीं मतलब सरंडे तक तू बार निकलेगा ये में कमाल की खोपड़ी है तेरी, सब समझ गया ना इसको भी समझा दे तो तो फिकर मत कर बकरी बेटे, तो फिल्कुल फिकर मत कर अगर मारिया के दिल में तेरे लिए सच्चा प्यार है तो ये लोग तेरी जिंदिगे में कितने भी रोडे डाले मारिया तेरे पास ही आएगी लेकिन अगर, अगर वो तेरी माँ जैसे निकली फिर तो तू कितनी भी जान चिरग वो एक ना एक दिन तुझे दोखा देखकर किसी भी आयरे गयरे सडक चाप कुत्ते के पिल्ले के साथ भाग जाएग पहन हमारिया है समझा अपने बेटे को थी जादी वो गिधर, बाग बाग, तेरा काम हो गया, बाग I am sorry, he is no more Dr. Saab, आप खुदा है Dr. Saab, अगले अपते उसका भी जड़ा देख लेना Please, please Get out from here, you bloody fool Excuse me, hath थेगे, hath थेगे मैंने मचली दोकर ब्रीज में रख दी है ए पिचाट आंटी, ब्रीज नहीं फ्रेज अरे हाँ हाँ वही सोई भी देखो, लड़की भी देखो अरे अपने आपको कब देखो ये बुल-बुल आंटी मारिया के साथ के कर रही है लगता है ये बुल-बुल पैरवान को पीटर ने मारिया का बोडी-गार्ड बना दिया है अब बक्री की तो आप नी ये लो घूप बस्दागे गी श्यूब भी राड़ कर अचा kita उन्यो seems अब बुल-बुल सुनिए बहुत हो गया आपकी तबियत ठीक नहीं है क्यों इतनी मेहनत कर रहे हो मैं नहीं करूंगा तो और कौन करेगा ये काम वो देखो तुम्हारा राजकुमार लगता है कलेक्टर की परिक्षा की तैयारी कर रहा है पहली बार इसके हाथ में समाचार पत्र देख रहा हूं जोनी जाके पापा की मदद क्यों नहीं करता अरे मा कल के करोणपती को यह ऐसे गड़ा खोदने के लिए कहते हो तुम्हें शरम नहीं आती काम नहीं करेगा तो क्या तेरा बाप बनाएगा तुझे करोणपती अरे पापा वो राज जब मैं आपको बताऊंगा नो तो खुशी से जूम उठोगे आप जब करोणपती बनेगा तब बनेगा अभी काम करने में चीटियां काट रही हैं तुझे अरे पर पापा कल जब मैं करोणपती बन जाओंगा तो क्या बोलेंगे सब गाओवाले हां यह यह तो गड़ा खोदू था गड़ा खोदू हराम हड़ी गड़ा खोदना तो दूर कभी भूमी में छेट तक किया है तुमने और यह मत भ लोटी खरीजने के लिए पैसे तुमने दिये आपकी नहीं मेरी मारिया ने भागी दारी है हमारी जो भी लगेगा आधा क्या था अरे आप दुनिया के पहले से पापाई जो अपने बेटे को करोणपती बनने से रोक रहे करोणपती के बच्चे मैं यह भूल कर चुगा आप दूराट किसी का भागे नहीं चमकता और करोणपती बनने के लिए छोटे रस्ते से काम नहीं चलता जल निकल जाए निकल अधा अधा यह भगवान यह कैसा श्राप दिया तुने मुझे मेरे सोने जैसे बेटे को मुझे चीन लिया और इस धरती के बोज को मेरे सर पर पढ़क दिया मैं अभी कुए में कूद कर अपने प्राण देते तरू है अरे सुनिये रुकिये बच जाए अरे कुए में कूदने के लिए कोई छाता लेके जाता है क्या मां तुमने कुछ सुना क्या यह क्या आवास थी बेटा मुझे चिंता हो रही है तेरे पापा अभी तक घर नहीं आया सुभा कुए में जाकर मरने के बाग कर रहे थे जॉनि तॉर्च लेके कुए के पास देख करा जरा ए सुना नहीं दूने चल जा जा जॉनि किसका नाम है हाँ अरे घर में तीन तीन शेरी जैसी ओरते होते हुए एक वेचारा मरन अंधरे में क्यू जाए हाँ मा छोड़ो इसे हम लोग जाता ढूंड़ते हैं चलो चलो लिली अरे मुझे अकेला चुड़के कहां जा रही हो अरे रुको वह हम सब के आप आया है ना हम सब साथ में जाएंगे उन्हें डूढ़ने पहले मता देना चाहिए था न तुम लोग भी आ रहे हो रात में अकेले नहीं जाना चाहिए और नहीं किसी को जाने देना चाहिए जोनी चुब बैठो अब मुझे शब्द भी मत निकालना अरे यह तो पापा लग रहे है पापा देखो आपसे मिलने कौन कोना है ओ चीजुस सारा जल्दी सरसी लेकिया हां मां पापा ना शुरू से जबान के पक्या है जो बोला करके दिखा पापा बस दो मिनित लटके रहो ना भी रस्ता हूं जॉनी यह लो रस्ता हूं हुँँ हुँ पापा रसी पतक लाओ पापा सभल के जाओ रहा है यहां मेरे बापा कुए में कूद गए हम उन्हें बाहर निकाल रहे है अब उल्लू के पठे तो फिर मैं कौन हूं अरे तू कोन है पता करने के लिए भी वक्त नहीं है क्या पापा मां तुने बताया है मेरे दोदो पापा है चिपकर पागल क्या बख रहें अबे मूर्ग तेरा एक ही बाप है मैं हूं मैं अगर एक बाप बाहर है तो अंदर कोन है अबे अंदर कोई अजनभी है गदेव वो देख कि दिख रहा है चल्की अबे कीज विटारा कबसे पता नहीं फड़ा है उदर चल्लागा जोर शबस लगा जोर तोड़ी मदब तो करो रहे कभी तो मेलंद का काम कर लिया कर चल्लागा कि अश्या जूंक्शक्रा और ख्मिर है कि इदक्तरी पूला जोराइ कार वाया शर्माँ है नहीं कहा गाल कि अ मैंने अपनी जान पर खेल के तुम्हारी जान बचा ही है ! मैंने इस डी गाओं कोyorsun कहें हो ! कहाँ जा रहे थी ? और यह कोई में कैसे गिर गए !। सexistने पापा फिर से कोई में गिर के कैसे बताएएगा !! तुम कॉन हो बेटा कुछ तौ कहो ! लगता है गूंगा है बेचारा, गूंगे हो, नाम क्या है तुम्हारा, खाना, खाना, पापा बड़ा अनुखा नाम है, चलो लेकिन एक बात का तो पता चला तुम गूंगे नहीं हो, अरे खाना, उसे बोजन चाहिए, भूखा है बेचारा, चाओ, डाल रुटे लिया, चल, इतने गहरे कुएं के अंदर हवा थी, नहीं पापा, वो अकेला था, चुटकला सुनाने का भी कोई समय होता है, चुटकला, क्षिए है आफला है लेड़ा, जुटकला जुटकला झाल बाना, उदाना का लग CC आट मज़ हो, जुटकला सुना फ्ट्वशने का लिए का उना प्यूँचा धुटकला, चाम बवते को एक डाए यू़ारा पिद्क्श, ऑपलावे. को टूप है नगलागा है को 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 भलाग को को अई जह को वे वह वह भाई साब खाना हो गया ना चलो गाउं के बार छोड़ाता हूं चलो लगता है इसकी तवियर ठीक नहीं है इसको यहीं सोने दो आज रात पापा ये अरे भाई बिमार है बचारा तू कहां जा रहा है मैं अंदर सोने नहीं तू यहीं सो रात को इसको किसी चीज की दुरूरत पड़ी तो अंजान आदमी है रात को गलावाला दबा दिया तो आपका दूसरा बेटा भी गया अरे बैचारे को रात को प्यास वैस लगी तो तो कुआ है ना अपना वो सुखा नहीं है जितना चाहिए उतना पानी मिलेगा अरे भाईया सुनो वो जो कल कुए में गिर गया था ना फिर से गिर गया क्या नहीं पर वो बाहर तुम्हारे टूद ब्रच से दात साफ कर रहा है हां हां अरे उसके दात खराब हो जाएंगे यह मेरा प्रश है अब नहीं चाहिए मेरे को लगता है हाथी के खांदान से स्नान भी खतम है श्रीमान यह यह दुला हुआ है लगता है इसे चलने में अभी भी कश्ट है एक काम कर इसे बाजार तक ठोड़ा है वहां क्या देख रहे हो तीट है अब ही घर में कुछ नहीं बना कुछ नहीं जोनी इसे ले जा चाय की दुकान पर ले जा के कुछ खिला दे और मेरे खाते में लिखवा देना इसको बापस मतला हुआ जोनी बेलिंडा अरे किसी से भी पूछो मेरा नाम इजद के साथ घर पे छोड़के आएंगे अरे बच्चा बच्चा मारता जानता है मुझे मुझे पताओ दुनिया में सबसे जरूरी क्या है अरे खुश रहने का जो में रहता हूं इसलिए पूरा गाउं जलता है मुझसे बकरी बुलाते हैं मुझे लेकिन मुझे परवानी है कि पता है मुझे मालूम है मेरी तगदीर एक दिन मुझे बैठे बैठे करोड़ बती बनाने वाली है तब मैं दिखाऊंगा इन गाउंवालों को सिखाऊंगा इन्हें एक से करोड़ तक की गिंती डरता नहीं में किसी से मैं जरा जा किया है कौन है रहे तू कभी देखा नहीं तरको यहां मैं इसको कभी देखा नहीं क्या कौन है उदर बक्री तू तेरे को दो रात को जुलाब दिया ता ना कि अंदेरे से पहले तू घर से बाहर नहीं निकलेगा अरे इतनी हिम्मत आ गई बक्री में कि छुप-छुप कर मारिया को देख रहा तू ने ने मैं तो सुसु कर रहा था क्यों तेरे घर में करने की कि अंदेरे से पहले ही बाहरा गया कि मुझे घर जाना होगा कि खाना कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि इसको खाना दे अ कि अ उसन में अ तो नलस्त बड़ दो चाय बिना शकर इसका पैसा कुंदेगा तेरा बाप क्या मेरा बाप के खाते में अजय लिग देगा है यह लिगते रहे खाते में लिगते भाप पेदर भाई दो प्राठा एक चाई पराठा नहीं बचेगा और कुद बोल यह कोई यह रहे पता नहीं लगता है पराठे से इसके कोई पुरानी दुश्मनी है पूरा भीया तेरी तो क्यों बेख कि अधिसा क्या जाए तो अधिसा तो एंच आज निका है तो तुमांब करें मैं तो गदा अधिस पुद आःट्वीं पहें करते हैं अधिश्मनी है माल्स थôm मनां केना तुझे गरस निगर्ट केरिए कर ना हेख्षा मान था क्लिए पार्थ अउले नहीं, आप बने हमारे नहीं, पार्थ नहीं, आप। मुझे नहीं आप दुश्शने का जिए, आप अजिए, आप दुश्छ भाई। मेरे परणाँ अरे यार लगता है मैं देरी से आया कब चुरू ये फिलिप ये आचा मार्केट के बोथ मजारा बद कितना टाइम के बाद मिसाले ये ले इस बड़ी आख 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 अग। था चिए पीषेट में भाग टो नियरी अज़ पाग। मारे! मारे! मैं जाले परीब मनढ़स के, जाती हो! कि यह किंग कॉंग कहां से मिला है कुँए से रस्ती डालके निकाला अब यह मेंड़ा के जो कुँए से मिला सच बोल ला इधर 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 आया रहा है तू आई दर किया है कि है क्या है कि मैं चानता हूं यह कौन है कौन तेरा भाई है ना है ना अरे वही जो सालों पहले तुम लोगों को छोड़ के चला गया था क्या नाम था उसका सैम Sam बईया है न? है न? तु मुझसरे नहीं चिभा सकता सही भैचारा ना मैंने? है? है? अरे इसलिए तो मुफ्ट में तेरी चान बाचा रहा है मैं जानता हूँ है न? है न? है न? तुने डूड लिया? तुन्द लिया तुने बदमाश कर दू कमेरा निया गया मैंचानता था अरे यार तु बक्रिये तो वो शेर है शेर मेरी बात सुन उसको खिला पिला के सांड के जैसा बना के रग तेरी सुरक्षा करेगा लोट्री लग गई तेरी अरे बात सुन अरे वा बेटा चॉकलेट द मरने में इन्से रजिस्टर है ज। ज्मरता इसी दूण हो क्या ज जुकश को आख क्या का तुमने काम तुम्हें चाए वो बेस गाउं में तो भाई साब, वहाँ बाजार में जो इतने सारे लोग तमाशा देखने खड़े थे न, वो क्यों खड़े थे, क्योंकि वो सब खाली है, कोई काम धन्दा नहीं है उनके पास फिर खाना अरे यार, हद करते हो तुम भी, ये तेरा बाप बकरी, किसने कहा तुमसे की पेट भरने के लिए काम करना ज़रूरी है, मुझे देखो, मैं कुछ काम करता हूँ, फिर भी तीन टाइम जमा के खाता हूँ, अगर तुमें भी ऐसे ही मुफ्त का खाना खाना है, तो पूरे लेकिन वा रहने के लिए, तुमें पस एक छोड़ा से जूट बोलना पड़ेगा, बोलोगे ना, चलो कोई बात नी, कोई बात नी, मैं जूट बोलुँगा, मैं जूट बोलुँगा, तुम टेंशन मतलो, लेकिन मैं जो बोलुँगा न, उस पर बस हामे मुंडी हिलाना, उतना तो करोगे न, तुम क्या सिफ खाने के लिए मुझ खोलते हो, नामभिष, क्या बुला, क्या नामभिष क्या, मतलब, ने ने, जो भी बुला, देखो, देखो मेरी बात सुनो, इस दुनिया में कोई भी किसी की मदद यू ही नहीं करता, तो मेरे इस हैसान के बदले में, तुम्हे ये मेरी रखवाली करनी है, रक्षा, एक चीटी भी मुझे काटनी नहीं चाहिए, चीटी, थैंक यू, चलो, मैं अपने परिवार का हीतियाज बताता हूँ, क्या है, मैं नहीं मानता, मैं भी माननी रहा था पापा, बिल्कुल नहीं, लेकिन जब वो पीटर के मुष्टंडे बच्चे मुझे मार रहे थे ना, तब ये अचानक भीश्मिया रो बोला, हे, किस साले ने मेरे भाई को मारा, हाँ, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है, अरे मुझे तो जरा भी विश्वास नहीं था, मा, मैंने पूछा भी उससे, कौन है तू, हाँ, काया का भाई, तू आया क्यू है इस गाउ में, तो कहने लगा, जॉनी, जॉनी तूने मुझे नहीं बहेचाना, मैं सैम, इतना ऐसा था जग तुझे कंदे पे मिटा के स्कोल ले जाता था लेकि तब भी मुझे पूरा विश्वास नहीं हुआ लेकि मा जब उसने मुझसे कहा के जॉनी जॉनी तुझे याद है बच्पन में लिली नदी में गिर गई थी तब मैंने डूपके मर के उसे बचाया था तब साला मैं हिल गया मैं बोला यही मेरा भाई है आपको भरोसा नहीं है तो चलो पूछलो उससे ने ने चलिए ना पूछली जे उससे मा का नाम, बाप का नाम, दादा का नाम, परदादा का नाम सब याद है उसे, एक बार आप उसके चेरे को देखिए, हाँ मतलब वक्त के साथ इंसान का चेरा थोड़ा बहुत बदल जाता है, लेकिन फिर भी, गौर से देखिया उसके चेरे को और याद कीजिए अपने 16 साल के बेटे सैम को, हाँ उम्रे का थोड़ा बहुत फरकों का इ यह क्या कर रहा है? आपने कातर है एक दिन, कि बच्पन में आप जब खुदाई करते थे, तो मिटी के ढेले बनते थे, और सैम पे उन पर कूद के ढेले तोड़ा करते थे, तो उंदर ढेला कहा है, जो यह तात्रिया कर रहा है, यह यह यादा क्या होगा उन्हें, आपको म तुम इतने सालों के बाद क्यों आए? मैंने भी यही पूछा, अब क्यों आया है? इतने साल हमारी याद नहीं आई? तो बोला जॉनी, मैं बस कुछ वल अपने माबाप के साथ बिताना चाहता हूँ, मैंने का ठीक है चलो, अरे हम उससे पूछ रहे हैं, तू को ने दाल भ बेटा, तुम कहो, यह जौनी सच कह रहें, बेटा, तुम्हें सब कुछ याद है, हाँ? तुम हमारे सैम हो, हाँ? अरे अगर तुम सैम नहीं हो, तो इसे गुंडों से क्यों बचाया? और तुम सच कहो, सच कहो, तुम सैम हो? अरे तुम सैम हो के नहीं? तुम तेरे कान के बीजेक, किसी को भी उठा के लिया आते हो, और कहते हो, मेरा बेटा है, गाँवाले क्या सोचेंगे? श्रीमान, महापुरोष, आप जड़ा बताएंगे कि आप आकाश से उत्रे हैं, या धर्ती से उत्बन हुए हैं, अरे मेरे बाप तुम्हारा नाम, नाम, नाम क्या है? कर लो, कर लो, कर लो, आम ने सुना, इसे याद है, हम इसे बच्पन में, प्यार से क्या बिलाती थे? कर लो, कितना बड़ा होगी अरे? मैंने तुझे खब्बे से बान कर पीटा था, उसका कठोड़ दंड मुझे मिला, मैं अब तुम्हें कहीं नहीं जाने दूगा, अरे पगले, मैं तरह पिता हूँ, बच्चा कितना ही बड़ा हो जाए, माबाप के लिए वो बच्चा ही रहता है, आए, मर गया रहे, सरयाम सब के सामने, उसने आपके बेटों को कुत्तों की तरह माला, और आप जबान सीके बैठे हो, देखो, बेटे, एक बाप हमेशा ध्यान में रखे, ये मारपे, मुक्काबाजी, लात्तमलात, ये सब ऐसी चीज़ है न, जब हम लोगों को देते हैं तो वापस भी लेनी पड़ती है, समझ गये, ये बाप तुम्हारे भाई शायद भूल गए होंगे, जी जा जी, मार पड़ी तो ठीक, लेकिन शरीर की जगा मारा है, डॉक्टर का कहना है कि इनकी आने वाली शादी शुदा जिंदगी में खत्रा बढ़ सकता है, वो जो नया आदमी आया न, उसे हम लोगों पर बहुत खुनस है, खुन तो वो भी उसी परिवार का है न, और वो लड़का सला बच्पन से ही बहुत डेंचर था, अरे उसकी तकदीर अच्छी थी के मेवा नहीं था, वरना उसे तुम मैं प्ये, रुक, तू अगर उसके सामने हार गया न, तो हम लोग हमारी पूरी इज़त हार जाएंगे, वो जाया है न, उसके पिछवाडे में दात शायताने सुसाना और तुम्हे भी उसके साथ शायतानी ही करनी पड़ेगी यह आवास कैसी थी? मा, जॉनी गिरा होगा हमेशा की तरह किसी चीज से डरके अरे इतनी रात को तुम वहां खड़े क्या कर रहे हो? हवा हवा खा रहा हूँ हवा खा रहा हूँ आवा और यह गदहा जहां क्यों सौ रहा है जो नहीं रहा है बेहोश अगया होगा तो उठाओ उसको जी पापा चलो उंदर चलो बाँर सर्दी यह थंड लग जाएगी ठाण लग जाएगी जो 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 आप अटो अटो तो तो तुझे क्या भूआ वो दीदी चटाई बिछा के अपने बड़े भाई को वाँ सोने दे अरे पापा चटाई में खटमल है और जमीन पे सोने से मेरी पीट दुखती है और वो चुए भी रात को नाक में पूझ डालते है ना जो बोला है वो कर पापा वो सैम भया को खुले में सोने के आदत है अठरा साल से पेड़ पेड़ी तो सोये कपरिस्तान में रहते थे ना उन्होंने बताया मुझे ले सोजा वो हमारे परिवार का सदस्य है वो यहीं सोयेगा पापा यहीं रखो कि अ कि अ कि कड़्डा ना खोदने पर मैंने इसे पीटा था और यह घर से भाग गया था अठारा वर्ष पहले कही हुई मेरी बात को आदेश मानकर आज उसे पूरा कर रहा है सुनो अब डाटना मत उसको कभी यह कोई गलती भी कर ले तो भी नहीं मेरी कितनी प्राठ्णाओं के बाद वह वापस लुटा है यह गड़्डा क्यूं खोद रहा है यहां कोई कुट्टा बिली मर गया क्या और फुकट के इतनी मेहनत मत कर तुझे और खाना देना पड़ेगा अरे तुझे तो तला हुआ पापड भी नहीं तूटता वह काम कर रहा है उसमें विगन डाल रहा है थोड़ा और खोद दिया तो जमीन से पानी निकल आएगा दो चार फुटी तो गहरा खोदा है पापा ने बोल दिया और लिली मेरा मुवन करने का सावान लेके आ गई ला हाथ मत लगाना यह कल्लू भाईया के लिए तुम्हें चाहिए तो जाओ रसोई घर में क्या कर्णेशनी देख चाहे पेदरो वो देख अबू कसाई यहां जू आया है वो मालूम नहीं लेकिन अबू कसाई आया मतलब कोई न कोई गया वो चल के ले ला अबू चलो यह पिल्ले किदर चुपाए तरह भाई उसको मिलना है तो घर पर आँ अब यहां आज तो तेरा भाई तो गया अब पोल्सन वोट में लिकल का स्पेशल स्याम और बकरी का सूप अब यहां वो कैसा ही आ रहा है मुझे काटने एक राक्षस को जीप पे लाया है लेकिन अबूलनस में आपको जाना चाहिए अब तीरी तो इतरा में भाड़े का पिल्ला लाकिया अपना को शेर समझता है वो देख अब मेरे भाहियों को पिटवाया अब मैं तुझे मार के यहीं तफन कर दूंगा भाया बचाओ अच्छा है तुने अपनी कबर भी खोद के रखी है भाया बचाओ केला मत खाओ बचाओ अरे भाया केला खताब होने से पहले मैं खताब होजाओ का कर बचारो के पड़्चल मार कर दो से अवैं खताब है यहाओ ऐसा भाया यहाओ के खताब कर फ тебя फएरल है खताब हो आद Division के है and खताब है अख्ड़ है खताब मैं हुँँँदके हैं चया बंच fij़ है और भाया है अर थ्बच़лаг सबत रख कि आग मैं ए लिली, चल्दी वह या के लिए दूद ले क्या यह पड़ा ए लात बस ए का जाली है मै यह को दी दे रहे वह वाला भया नि यह वाला भया जाला है we are एंधर के लां अधर मस्टी आफ आइच पुझतों गड्ड़े यह उसकी जान मद लेना कर में रहे जीट तो करता है कि इस गड्ड़े में मिट्टी भर दूं लेकिन तुमेरा होने का इस दोड़े मारा ज़िए लगी बड़ी अज़िए अगर तुझे मार दूंगा तो मेरी शादी में भाग भाग के काम कॉन करेगा चैला अपने सांड को ले और निकल कि मार से जादा मेरी धमकी से डर गये वो अरे भुट अब यह अब यह बकरी अभी चट्नी हो जाता था भाया को चट्नी पसंद है यह जाल निकल निकल इस पाइसा कान तेरे बाप देगा क्या नहीं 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 लेना देना क्या है महबद बड़ी चीज है आएए खाईए भाया त्याराम जी कि साब आचल बैचल यह जी किसाब से जेरे बाप के शादी की खबर से पियें क्या अबेर साले यह बया यह जाले चाले जान सब शलाम सब शलाम सब शलाम सब अर्दी पानों मिरे को पहचानों कहां से आया मैं बया यह यह बैठो यह चलो फुटक फुटक उटक तुम्हारी तो भीया बैठो ना बैठो यह पैद्र चले इडली संबर वडा संबर अलुकरोड़ पूरी बाजी बटनावड़ा समॉसा जलेभी सा पांच पांच पलेट जबल मसका मारके दो लिटर दूद के साथ ऑचल यह बकरी बगल में फोड़ा हुआ कि अब फोड़ा नीटे फंसा के रिखिये तेरे टकले पर फोड़ने के लिए भाइड को बोले के सैंपल दिखाने के लिए अरे नहीं मैं तुम जाब कर रहा था तो आप तर शिफ्रे कि बैठी ना अरे सुने रहे शरीफ लोके इसको पहल रुपया इसमें 800 कम है जोनी सब वो कहना आज करकी चल रहे है करकी चल रहे तो जंदा क्यूं कर रहे है ताला लगा चावी घर पर पहुंचा दे चौबीस घंटे के अंदर वरना सैं भाईया आक एक नया तौना लगा देंगे समझा कान खोल के सुन लो सब लोग इविक आज के बाद इस काव में किसने भी मेरा मताक उड़ा है न तो दो मिर्ट में उड़वा दूंगा जोनी या वकेला नहीं है समझे उसका भाई उसके साथ है किसी में हिम्मत कि मुले हाथ भी लगा सके अरब लाग का दूद भी आए तो आउ सामने अच अच भाईया वह देको तुमारी भावी भाईया ये मारिया है बच्पन से ही मैं इसके पीछे हूँ और उसके भाई मेरे पीछे बैस कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि मारिया मेरी हो सकती है लेकिन अब तुमा गयो ना तो ये सपना भी पूरा हो जाएगा बहुत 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 क्दर् souhaिक्त बहुत बहुत Just झाल झाल प्रश्च वाई बेटा इनकी वजे से ही तुमारी शादी हुई है चलो पाउँ चुओ आशिरवाद लो क्या हुआ फास गये बहुत बोरी तरह फास गये अब तो साम भाया भी हमारी शादी नहीं कर आ सकते हैं क्यूँ पाप और भाया ने शादी के तैयारिया शुरू कर दी है अब क्या करें इसे पहले कि वह मेरी शादी कोई और करा दे हम रेजिस्टर मेरेज कर लेते हैं ररिश्टर शादी, मारिया उसमें बहुत खत्रा है, अरे अब यही रास्ता है, हम शादी करेंगर वो भी कल की कल, कल, नई मारिया, कल कैसे, देखो, कुछ बाद में गड़बड हुई ना, फिर मुझे मत कहना, तैयार है ना तुम कल, मारिया, उपर वाला कितना दयालू है, है, मैंने चाहा, कि सैम भाईया मेरे गर पे आके खाना खावे, और देखो, वो आ गए, और खाना खा रहे है, खा रहे है, खा रहे है, जुलिया, खाना और ले आना, खतम हो गया तो पडोसियों से ले आना, सैम भाईया भूखा नहीं रहना चाहिए, क्यों भे, तू पहले नहीं बता सकता था, कि तेरा अक्यला भाई, दस आदमी का खाना खा जाता है, देख, दस बार आदमी मरेंगे न, उसका कॉफी न बेचके मैं पैसे लाओंगा, तब मेरे गर में राशन आएगा, अरे पैसे मैं दे दूँँगा यार, दे देगा ना, लेकिन बात तो सुनना पिंटो, सैम भाईया की ताकत और तेरा दिमाग, इसी के सहारे में ये रजिस्टर शादी करने जा रहा हूँ, सब ठीक हो जाएगा ना, तू फिकर मत कर रहे, तू कल रजिस्टर की ओफिस पे वक पे पहुंच जाना, बैं मारिया को लेके माँ तो सैम भाईया काम आना चाहिए, इतना खाना खिला है, खर्चा किया, बात कर ले एकदम पका कर ले, बात कर ले, बात कर, आपने मेरा हाथ थामा है, उसी के बलबूते पे मैं ये इतना बड़ा कदम उठाने जा रहा हूँ, वहाँ अगर कुछ गडबड हो गई तो आप सं जब बाहर निकल के बड़ा होगा ना तब पका के देंगे, सैम भया बाकी का घर जाके हाँ, इसको ले जा अंदर, वरना चिकन समझ के इसको खा जाएगा, जैसी लड़की आज आती है, आपको आफिस आना है, पूरे कागज़ा तायर है, आपको सिर्फ दस्तकत करना है, ठ कल्लू भाईया, आप बजार जा रहे हो, मुझे बस्टॉप तक छोड़ दो, कम्प्यूटर क्लास के लिए देर हो रही है, चलो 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 अरब आपरे, जब कहीं सब लेना ठीक से, अरब हम तो हमिश्या से पैसे समय, रोशी क्लिने के जाके आए, पिंटो भाईया, क्या हुआ, क्या हुआ, भूत देख लिया क्या, हाँ, वो देखो पीछे, ओ, अंदर जाव, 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 अरब मैं बस कैसे पकड़ू, पिंटो कुछ करो, अरे सोचने दो न, खोपड़ी कुड़ेदने तो कोई न कोई आइडिया आएगा, तुमें काम करो, मैं देखता हूँ, फिर तुमें बुलाता हूँ, एक रास्ता है, तुमें काम करो, अंदर जाओ, अंदर जाओ, Sam बैया, Sam बैया, बाड़ी रोको, रोको जहो पिंटु बैया तो नो दोनो कप्डे बदली करदा पादा पादा कप्डे बदलो चलो माइया करे बात करदा मुझा रहने त Gary Walking wellbeing क्या हुआahh e सेज़ा गए तरह怎么样 मैं चलक्ठा गाय तो क्या सिस्में घृवरी देने वwn में है वह चोड़ है कि तो इस बंदे का यह जानता है मैं यह जानता यह बड़ा बढ़ारी थे माथ एसको मैंने देखा है उसे यार जेल में तू कब गया जेल में अरे जब मैं दूद की डिलिवरी देने जाता था ना जेल तब देखा था इसको लेकिन ये वहां क्या कर रहा था एक लड़की के खोन और बलादकार के इलजाम में अंदर था बड़ा खतरनाक इंसान है वहावी सब का सब्सक्रापते थी इससी क्या कुनी बलादकारी मारिया को उस सैम के साथ बिठा दिया उसके बाद ही मुझे सैम की असलियत पता चली और मारिया अब तक या नहीं पहुंची क्या हुआ होगा यार मुझे भी वोई फिकर है तो चलना डूणते हैं चलो रुक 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 वो देख सैम भया के साइकल आई यार मुझे तक बिर्फुक मुझे परुक रिदेडरी आई तक ठीब करादी आई नहां अवा तक रिर्फुक मारिया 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 क्या हुआ मारिया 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 अरग से, चलो चलो बोल तो रही है, जान बच्ची सो लाखों पाए, देखो इजद का तो क्या है, तुम चिंदा मत करो, हम किसी को नहीं बताएंगे कि तुम्हारे सब क्या हुआ, क्या, और ये, ये लड़का तुम्हें इतना प्यार करता है न, कि वो तुम्हें फिर भी क्या पकपस करो तुम्हारीया, सैम का है, अरे सैम वो भूखा शिकारी होगा, एक और शिकार ढूंडने है, तु चुपकर यार, मारिया मुझे पूरी बात बता, क्या क्या हुआ, गोगो से बचने के बाद, मैं और सैम भाया साइकल पे जा रहे थे, और, थोके बास, देहीन तोसे चोड़ो चोड़ो उसे, षण्ाट असते स chem को उठ्मानिबर लेके गया, उसे तुने पहले देखाए गया, नया है उसका साईस क्या था मतलब लंबा था बटला था अै के बंड़ा था औरि एकंत पड़ेगा नंपा नेटा छोटा किया है दो में से एक तो मरने हिले वाल है अब समाल मिध'll the standard कर्फ 상 ढ करेंθραआ हैं यार यहां सैम गया बेर तो अपनी दर्जी की दुकान खोलके बैठा है मैं बताओं मुझे किस पर शक है किस पर गो गो 100% उसने अपने किराय की टटूओं को बेज के सैम को उठा लिया है मुझे भी ऐसा ही लग रहा है यह हम दोनों चोरी चोरी रडिश्टर शादी कर रहे हैं यह इसका इसके पहलवान भाईयों को पता चल गया होगा अरे ऐसा कुछ नहीं है बास कुछ और ही है वो आदमी सैम भया को धोके बास कह रहा था अरे वो जो भी है चलो फड़ापड मेरे स्कूटर पर बैठो रजिस्टर कर शादी करने के लिए अगर तेरे बापने तेरी जबर्दस्ते किसी और से शादी करवाई ना तो चर्च में तो फादर इससे पूछेंगे ना कि बेटा क्या तुम्हें रिष्टा कबूल है तो आईडू आईडू के जगहा पे नौट डू नौट डू बोल देना अरे चर्च का कानून है ना जबर्दस्ती कोई किसी की शादी करवा ही नहीं सकता चुप तुम पर भरुसा करके मैंने इतनी बड़ी गल्ती कि मुझे तो चपल पढ़ने चाहिए हमेशे आपने रंग ब देव नहीं लगती मारिया पलटके जाएगी तो अपने बाप के घर ना पिंटो हमारी इस लड़ाई का सेनापती सैम ला पता है यार और मैं अकेला कोई मोर्चा और नहीं समाल सकता वो गोगो है ना बिना नमक के कच्चा चमा जाएगा मेरे को यार अभी एक ही रास्ता है किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि सैम ला पता है अगर किसी ने पूछ लिया ना तो हमको बता देंगे कि सैम किसी काम से शहर गया हुआ है लेकिन अपने छोटे भाई की एक पुकार पे सब छोड़के भागा चला आएगा यहीं बताएंगे ए तू भी सबको यही बोलना समझा ना तेरे मुव में पंचायत बैठती है किसी को सच्चा ही बताने की जरुरत नहीं है और अगर नहीं बोला ना तो तो तू जानता नहीं है मैं कौन हूँ कौन है रहे, कौन है रहे तू साले, जॉनी, जॉनी रहे, जा, जास्ती मत बोल, वरना तेरे साइस का ताबूत एकदम रेडी है, कहानी मस्त बनाया, लेकिन अगर सैम वापस आ गया तो क्या कहानी बताएगा तू, बोल, उसके हालात इतने पेचिदा है न कि मुझे नहीं लगता हो वापस आएगा अरे, ये साइकल तो कल्लू लेके गया था ना, कहा है वो, बस में, इसमें मुझे साइकल दी और बस में बैठके चला गया, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, सच, अलवीदा मैं जा रहा हूँ, कुछ भी नहीं बोला, मेरा मतलब, वो हमें फिरसा छोड़के नहीं जा सकता, अरे, हो सकता है, किसी जरूरी काम से गया हो, और तू, उल्लू की दुम, तू डरा क्यों रहा अपनी मा को, अरे, पापा, वो गया, अब कभी वापस नहीं आएगा, वो गया हमेशा के लिए अपने बीवी बच्चों के पास, क्या, बीवी बच्चे, लेकिन उसने कभी नहीं कहा कि वो शादी शुदा है, हमने तो उसके लिए लड़की भी ढूण ली है, अरे, मा ऐसा बहुत कुछ है जो उसने नहीं कहा है, वो जितना सीधा दिखता है ना, उतना है नहीं, हाँ, जुका, अपने बड़े भाई के बार में ऐसे बोलते हैं, आया बड़ा भाई, भूल जा उसे, सोचो कि वो कभी आया ही नहीं था, और ना कभी आयेगा, हाँ, वो कोई आ रहा है, अरे, वो कोई भी आ रहा हुए, तेरी छोकरी ठीक है, रे बलत करी, अब किस लड़की का जीवन बर्बात करने आया फिर देख मुझे सब पता है तू एक बलत कारी और खुनी है है के नहीं तो जेल में का गिली रंडा खेलने गया था ए देख मुझे अब तेरी मदद की कोई ज़रुवत नहीं है आज अगर रात को तु यहां से रवाना नहीं हुआ ना तो कल सुबह में तेरी असले सब को बता दूँगा समझारा और मेरी माँ है ना जाडू से बहुत बुरी तरह पिटाई करती है सोच लेना और अगर तुम फिर भी ने गायरा तो मैं मैं तुम्हारे पेरों में घर जाओंगा और तब तक नहीं उठोंगा जब तक तुम चले नहीं जाते सुरा के नहीं कहां था बेटे और क्या हुआ तुम्हें ये गज़ा तुम्हारे बारे वातें कर रहा है कि तुम्हारी बीवी ये तुम्हारे बच्चे हैं तुम उनसे मिलने गए हो क्या ये साच्छा है क्यों रहे तुने क्यों कहा उसकी बीवी ये उसके बच्चे है मुझे ऐसे लगा अब जूट भी बोलने लगा अरे पापा असल में जो जूट मैंने कहा है मैं उसी को सदारने की कोशिश कर रहा हूँ कलो तेरे सिर पर एक चोट कैसे लगी गिर गया जीजस से मेरे कलो को किस की नजर लग गया जब हमारी भैस मरी तब भी तुम्हें इतना नहीं रोई थी पापा पापा तरसल यह आपके समने जिजक रहा है पर यह यहां नहीं रह सकता मतलब यह यह रहना नहीं चाहता इसी ने पापा को एकदम खुल के बताओ कि तुम ही ने मुझसे कहा था कि तुम यहां रहना नहीं चाहते, कहा था के नहीं। अरे तुने तो कर अब अगर जूट बोला ना, तो बीच से चीर के चुले में फेग दूँगा। वहाँ थो क्या काम, अब थोड़ा अराम कर ले। देख नालायक, इसे कहते हैं परुश, और तो तुझसे कुछ होगा नहीं, एक काम कर, हर रोज सुबे उठकर उसके पाओं दोकर वह पानी गटक जा, तब जाकर शायद तेरे बेजे में कुछ चंका लाएगी। ए, तुझे यादे ना मैंने क्या काहा था, कल तुझ यहाँ पर दिखना नहीं ची या, वरना वरना तुझे मालूम नहीं या, क्या क्या होगा। सुना के नहीं, बहरे। सुना के लिए, तुझे लिए, तुझे लिए, यह बिस्तन गीला कैसे हो गया। तु कहां जा रहा है, बाहर मत सोना, संदी लग जाएगी। अरे, यहाँ गीले बिस्तर पर सोने से अच्छा है, बाहर सूखे में सोये ना। दोजु जग रहा है, यह गंतूद तुमारी है। नहीं पापा, वहाँ लोटे में पानी रखा था ना, उस पे बिल्ली कूदी होगी। बिल्ली के बिल्ला। मैं बाहर सोता हूँ। बला टली। कल सुबर साड़ेशे की पहली बस है, तु चुपचा बाहर के बाहर निकल जाना समझा। करें। कर सिरस हでも ही, कर दोबके बाहर के लियह सोता ह। कर ड़एपनोंस के बिल्ली ट Indians प्त्रूइब Cr niñosा गना निक्ली पानी प्लोम है तुम हाँ Dual ख्या बाहर के बिल्ली है चको हो प्यादार निक्ष बिल्ल्ली बाहर के खन्या कि तो अब तक गया नहीं है तेरे को थोड़ी भी शरम नहीं है क्या गिरे हुए आत्मी गिर जाएगा अच्छा ए तु मेरी चिंता मात कैर और चल चल निकल यहां से यह शरीफो का घर है दो दो जवान बहने हैं मेरी और तेरा क्या भरोसा तुन तो मा को भी कि नारियल गिरा लेकिन हमार यहां नारियल का पेर है कहां और यह मेरे हाथ में था छूटके मेरे पैर पे गिरा खुश तू सुने तू मुझे मार के जीत नहीं सकता समझा ना बड़े-बड़ों की मार खाई है मैंने आज तो फैसला होके ही रहेगा यहां तो तू निकल या कार दे मुझे यहां पे कि क्या हुआ आप बहुत खुश लग रहे हो हां बिल्कुल तुमने बिल्कुल सही पहचाना आज सच मुझ मैं बहुत खुश हो जब से हमारा कल्लू वापस आया है सब अच्छा हो रहा है आज लेली की शादी पक्की हो गई क्या यह तो बहुत और लड़का इतना भला है कि पूछो मत और मैंने तो लेन देन की बाद भी पूरी सपश्ट कर दी अच्छा हां पीछे का खेट मैंने लिल्ली के नाम कर दिया और दाइन और का खेट सारा के नाम और बाइन और का खेट जोनी के नाम और यह गर गर तो उसी को मिलना इसलिए पूरा घर मैने कलूग नाम कर दिया मैं क्या कर रहें आप सठीया गया कैrickली अपना पूरा गर्यूस उज्जनभी के नाम पर पर कर कि वह बड़ा भाई है तेरा और हमारा बेटा अरे किसने कहा आप से क्यों हो आपका बेटा है अरे तु उन्हें हर्ताल का नारा समय रखा है कि आज दिया कल वापस ले लिया जेगा मर्या रंग बदलने में गिर्गर से भी आगे है जैसे घर कल्लू के नाम करने की बात आई उससे रिष्टे ही तोड़ लिया चौनी तुम अपने सगे भाई से जल रहे हो अरे मा पापा वो कोई ब कल्लू के इस हुं पैसे आने लगे तुमारी दीदी का ब्या हो गया चोटी का रिष्टा रिष्टा परशा सुन लो पापा और कल्लू के इस घर में आने के बाद ही मैं चैन की नीन सो रहा हूँ और तुम ऐसे फरिष्टे के बारे में ऐसी घटिया बातें करते हो शरम नहीं आती तुम्हें अब लोग समझ क्यों नहीं रहे हो वो बेह रूपिया एक नंबर का मकार है साला मकार जोनी अपने बड़े भाई के बारे में केसी भाशा बोल रहे हो वो मेरा भाई नहीं है नहीं है कान में बंप उटाए क्या सुराई नहीं दे रहा अगर वो तुम्हारा भाई नहीं है तो उसे हमारे बारे में इतनी सारी बातें कैसे मालूम है अरे क्योंकि मेरे प्यारे पापा, वो तोते की तरह वही सब कुछ उगल रहा है, जो मैंने उसे रटा है तुम कुछ भी कहो, अगर वो कल्लू नहीं भी है, फिर भी हमने उसे बेटा ही माना है, और आप वो बदर नहीं सकता आप नहीं मानते नहीं मानते नहीं नहीं मानते करो तो आप उसे सभी जगह पर लात नार के उसे लख भर से बाहर निकाल देंगे से नहीं मैं बेट तुम्हें रात मार कर नेखाना अब तक इन लोग ने तुसे जो कुछ नि पूछा तुने उसका सई से जवाब दे क्योंकि मैंने तुझे सिखाया था लेकिन अब अगर तु मेरे माबाब की असली होलात है न तो तु इस घर को छोड़ने से पहले कि एक ऐसी याद बता जो मैंने तुझे ना बताई हो एक य हुआ क्या हुआ है कि पापा अरे का पापा किसका पापा वह मेरा पापा यह तेरा नी संजा न ये चुप रहे हैं बोलो बेटा बरसो पहले यहां एक बड़ा आमका पेड़ था, वो कहां है? तुम्हें याद है वो पेड़? मुझे सिर्फ उतना ही याद है हाँ बेटा, था यहां आमका पेड़ ठीक किसी जगे है, जहां यह घर बना हुआ है उस पेड़ को काटना पड़ा, यह घर बनाने के लिए उसकी लकड़ी से ही, इस घर की छट बनी हुई है कम अकल, अब बोल, किसको निकालू घर से, तुमको या इसको अरे यार, मैं कैसे समझा हूँ तुम लोगों को लिली, लिली, कम से कम तू तो मेरा विश्वास गर, इसने माँ पाब पर कोई काला जादू कर दिया है, लेकिन तू, तू इसके पास में भी मज आ रहा, लिली अच्छाद्मी नहीं है, यह हमारा सैम भाई अच्छाद्मी नहीं है, तो इस दुनिया में कोई भी करना बढ़ेगा, या तो वो रहेगा, या मैं, तुझ जैसे निकम्मे के लिए, एक ऐसे आदमी को नहीं निकाल सकता, जो पूरे परिवार की बलाई के लिए, दिन रात पसीना भाता है, वाबाभाभाभा, आपको अपने स्वार्त के लिए लेक मुव्स का बैल मिल गया, नहीं, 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 तुम्हें बेकार कैसे कोई कह सकता है, यह सब खुशाली तुम्हारे कारणी तु आई है, एक ऐसा आदनी जो दिन रात लोटरी से करोड़ पती बनने के सपने देखता हो, जो ऐसी लड़की से प्यार करता हो, जो उसे कभी नहीं मिलने वाली, और दिन स्पीटर के पैर को चीना नहीं होता तो आग मुझे यह दिन नहीं देखना पड़ता जौनी और चाहीं कहा रहे हो यह स्थी तेरी मां है अगर मैंने इससे शादी नहीं की होती तो तुझ जैसा बेशरम पैदा नहीं होता जिस बाप ने तुझे उंगली पकड़ कर चलना जा रहा हूं मैं जाने दो इसे मरिया इस बक्री को कोई खास नहीं डादेगा जाम तक वापस आ जाएगा त्यृम खैसे लेकिन तुम्हारे बाप ने अकल का किया जो तुमको घर से बाहर निकाल दिया हैं लेकिन यह जादू हुआ कैसे फादर मैंने फिर उनसे इतना कहा कि उनकी प्रेम कहानी के वज़े से मेरी लव स्टोरी फ्लॉप हो रही है कैसे मैं समझा नहीं फादर मेरे मेरें पापाँ अगर पीतर की प्यार से शादी नहीं करते तो पीतर उस– शादी करता प्रू. मैं पीटर के घर पैदा होता और मारीय मेरी बेज बैन होती ही, फिर कोई जगडा की न ही ता न वारान मैं चिकन बिर्यानी खाता और ब्रसा ओड़ा पादर के गंद में बस इतनी सी सच्चाए मैंने उनको बता दी फादर तो गुसा आ गया निकाल दिया मुझे घर से और सुनाने लगे मुझे कि तुकिसी काम का नहीं है निकम आया बस पड़ा रहता है अरे निकल गया मैं भी मैं उन्हें दिखा दूगा फादर के बिना काम क में इनसान कैसे जी सकता है अच्छा अब समझा तुम्हें क्यों पढ़ा रहे हो तुम्हें ऐसी जगह चाहिए न जहां तो बिना काम किये मुफ्त में खापी कर तब यह से पड़े रहो नहीं वाव फादर आप तो वाकई में ग्यानी हो मेरे बिना कई आपने मेरे मन की बा चाहिए और रात को रहने का सहारा चाहिए तो तुम अपने बाप की नौकरी ले लो चर्च की घंटी बजाना शुरू कर दो वरना यहां से दफा हो जब फादर आरे मैं तुम्हारा फादर ने चर्च का फादर हूँ जीजस वेर आरी हूँ अधर की पैंट थोड़ी धीलि बकरी बोलते हैं दिमाग में वहीं गुम रहा है क्या नाम क्या है तिरा जॉनी जॉनी बहुत अच्छा नाम है यहीं रख ले बक्वास बंकर और बता भागबा के यहां पर क्यों आया अरे यार मारिया की शादी हो रही है क्या कल ही और कल सुबा उसको बोलो लेकि कहीं बह करके मर और सुन रात को तेरे लिए खास वो अपने घर का पीछे का दर्वाजा खुला रखने वाली है अरे लेकिन मैं जाओंगा केसे मेरे पास कपड़े नहीं है रात को बारा बजे कौन देखता है बाबा नंगा जाना लेकिन जाना अर्या है सब लोग वो गया ना है हां तो अब इन खप्डों में भीज बदल क्या है हरी शुकारे भीज बदलने के लिए कपड़े तो मेले बेघर होना में आजकर इसकार इसकार प्ड़े अजकर प्ड़े के लिए एक ही जोड़े कपड़े हैं और वो भी धोके सुखाने के लिए डाले और तुमने ऐसे बुला ले अचानक आना तो पड़ेगा ही ना बताओ क्या बात है जौनी बात हज़े बढ़ चुकी है यह रोग जबरदसी मेरी शादी करने पर तुले हैं वो भी इस हाव थे तुम जल्दी से कोई नौकरी ढूंड़ो फिर मैं तुमर पस भाग के आ जाओंगी और फिर हम चोच में जाके फादर को कह देंगे कि हम एक दुस्रे से प्यार क करें तो परिक्षा के लिए जोर जोर से पढ़ाई कर रही हूं ठीक है क्या कर रहा है अधर वाज नहीं बना सकते थे चुछ तुम जाओ तुम जाओ ने तो पपी मेरा भाई देगा तुमको जाओ कि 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 झाल दो हुआ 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 है को रहे हैं वो चर्च के फादर तो नहीं है लेकिन वो यहां क्यों आये थे वो भी आपके कमरे में मैं समझ गई गलती मेरी है पिछली बार अपने कबूली जवाब में मैंने उन्हें अपने दिल की बात खुल कर बता दी थी पर वो यह मतलम निकालेंगे मैंने सोचा भी नहीं था क्या बोल बॉल अंटी आपको शरम आनी चाहिए अरे दो इंसान एक लुक्त प्यार करते हैं उसमें शरम की क्या बात मुझे प्यारकरने क का नहीं है क्या में Four arts अमयरे सीने में भी तो दिल है बस करो और चुब बैठो और ये बात यहीं दबादो नहीं तो आपकी वज़े से पूरे गाउं में हम बदनाम हो जाएंगे समझी बदमाज कर अगाउं बदमाज B झाल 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 कैसे हो जाने मन झाल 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 में झाल में झाल में झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल कि दुकत भाल झाल कि अई मोट प्रेग भ क्रूपर्ट कर're येई! ब्रास वापसे दो! येई! येई! आ? कि यह जगा बहुंचा दू यही तेरी पापों की शिक्ष्षा है राचिभे कि इव लुगा आज है कि इव लाज वो ग्रॉस नहीं देड़े तू एक हांते उबर नहीं आसकता तू यही सोच रहा है ना कि एक बार एक क्रॉस तू ने मुझे दे दिया तो मैं रसी खोल के तुझे यही मरने के लिए छोड़ दूगा अरे अन्जाने में ही सही लेकिन कुछ वक के लिए मैंने भी तुझे अपना भाई माना था अर तू ने भी मेरी रख्षा किये एक भाई के तरा मैंने उक्टार का मतला चुका रहा है वक्रॉस दे दे मुझे लादे कर दो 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 कि भूब नहीं यह चर्च का एप जेजस को तो लगड़ी के कोरास पर चड़ाये था ना चर्च को सोने का को जाए यह नहीं यह चर्च का बूला ना नहीं नहीं बूला कि अगे जा लेंके जा पर याद रख याद रख जिस परिवार ने तुझे अपने बच्चे की तरह पाला पोशा जिस अपना निवाला तुझे दिया उसी परिवार को सडख पिला के जा रहा है तुझे अरे क्रॉस बेच के करणों रुमे मिल जाएंगे तुझे लेकिन वो प्यार वामता जो इस परिवार ने दिये न वो खरीद के भी नहीं मिलेगी तुझे जास अले चाट ले उस दौलत को परियाद रख इस परिवार का श्राब हमेशा तेरे सर में रहेगा कभी शांती नहीं मिलेगी तुझे कभी नहीं कि वाके तुझे के दि 카णना उनन लेकित को खऑा है के वाके कित baru अनने मिलेगलके वेकिन भाम स्थलिए बिल दुझे Чईअ स्थलिए स्थलिए के अनुझे के तूल उनने पिर तुगा है कि वाकान जूजअस को आजमinkyई उनन सालों पहले जो सोने का क्रॉस हमने खो दिया था वो हमें वापस मिल गया है लेकिन ये क्रॉस मिला कहां से कब क्यूं कहां यह जानने की किसी को दरूरत नहीं है यह हमारी कुछ नसीब है कि हमें हमारा क्रॉस वापस मिल गया है और हमारे गाउं के उपर जो श्राप था वो अ बैटावारे अरे हां भई हां याद है और में तो तैयार बी हुँ लेकिन गाउओ वालों से पूछो क्या वो चाहेंगे कि माइ मेरी बेटी ऐसे आद्मी के साथ बेजू जिससे चर्च का क्रॉस चोरी किया हो इसने का क्रॉस मैंने चूरी किया किया है वो दोबारा इसे चोरी करने आया तो पकड़ा गया बक्री बेटे ऐसी दादी मा की कहानिया है ना अपने बच्चों को सुनाना समझ गए भाईयो मेरी बात महनो यह यह असरी चोर नहीं पुलिस को अरे भाईयो मेरा विश्वास करो मैं सच कह रहा हूं कुल आपकरी बेटे बोल अरे शांत हो जाएए शांत हो जाएए शांत हो जाएए ज्यानी बेटा कहा है चोर रहा हूं कहां यहां हूं का संभयो आख कर दो नहीं तुमने चोर किया था यह नहीं सैम बाइया चोर नहीं है बलकि इनकी वर्ण से तो चोर पकड़ा गया अब यह सुनो बैए यह चोर नहीं है तू चोर नहीं है तो कुण मैं चोर हूं कि मैं चोर हूं अरे बताओ सब को कि जो चोर पकड़ा गया वह कहां है बोलो सैम बाइया बताएं कहां है वो बताएं ना कहां है वो कुछ है जोट को बोला क्योंकि किसी भी इंसान को एक ही गुना की सजा दो बार नहीं मिलनी चाहिए जो गुना उसने किया उसकी सजा तुम बुगट चुके हो अब उसे सजा मिलने दो यू समझ लो कि इस पवित्र अक्रोस को चुराने की सजा आपको मिल गई सैम भया मैं Sam नहीं हूँ मेरा नाम मत पता मत पता मेरे लिए तुम Sam भया हो और वही रहोगे तुम हमारी जिंदगी का हिस्सा बन चुकी हो Sam भया अब अगर तुम जाना भी जाओ न तो भी हम तुम्हें नहीं जाने देंगे हम नहीं जाने देंगे पीटा सर अभी क्या भी जवाब दो आप अपनी बेटी मारिया का हाथ जॉनी के हाथ में दो गया नहीं अगर मैं कहूं कि नहीं दूगा तो फिर हम सब मारिया को ठाके जॉनी के घर पर छोड़ाएंगे जी जाजी जब तक मेरी सांस चल लएए मैं कभी ऐसा होने नहीं तो फिर कडड़ी कि मेरा मुख क्या देख रही है जा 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 आ